हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे स्टडी चैनल द लक्ष्य में। इस वीडियो में हम लोग 67 bpsc PRELIMS के लिए drishti का क्वेश्चन सेट प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें टोटल क्वेश्चन 150 होंगे और इस वीडियो में हम लोग 50 क्वेश्चन का discussion करेंगे, जो आने वाले bpsc के एग्ज़ाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और इसे गाइस ध्यान से सुनिएगा। और ये क्वेश्चन में जो प्रैक्टिस करवाऊंगा ये डेली वीडियोज़ में डालूंगा और जो बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले bpsc 67th PRELIMS के लिए। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज का पहला क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, 2020 में कॉफ़ी उत्पादन के मामले में भारत का स्थान कितना था? तो 2020 में कॉफ़ी उत्पादन में भारत का स्थान था सातवां, ऑप्शन नंबर सी, और पहले स्थान पे था Brazil. Next question, question number two, निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम समय क्षेत्र है? तो अधिकतम समय क्षेत्र जो है फ्रांस में है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। फ्रांस में है टोटल 12 टाइम जोन और रूस में है 11 टाइम जोन, तो इसका आंसर है फ्रांस। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा देश वर्ष 2020 और 21 के दौरान दुनिया में सबसे बड़ा चावल निर्यातक रहा है? तो 2020 और 21 के तहत चावल निर्यातक में एक नंबर पे स्थान था Bharat, option number B Bharat हो जाएगा इसका आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। कैंडबरी घास का मैदान किस देश में पाया जाता है? तो कैंडबरी घास का मैदान पाया जाता है न्यूजीलैंड में, ऑप्शन नंबर डी। डाउन्स पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में, पेरिस पाया जाता है नॉर्थ अमेरिका में, सवाना पाया जाता है अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में, और स्टेपीज पाया जाता है साउथ अमेरिका में। और एग्जाम में क्वेश्चंस रिपीटेड आते रहे हैं घास के मैदान के से रिलेटेड, तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ऐसे वाले, और आप इसे ध्यान से सुनेंगे और याद करेंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान आपका स्थित है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका answer. Next question, question number six, Bharat में धूसर क्रांति किससे संबंधित है? तो भारत में धूसर क्रांति संबंधित है उर्वरक से, फर्टिलाइजर से संबंधित है धूसर क्रांति। और जहाँ तक हमें पता है कि खाद्यान्न के लिए है हरित क्रांति, पेट्रोलियम के लिए होता है काला क्रांति, और आलू के लिए होता है गोल क्रांति। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर।
निम्नलिखित में से किस प्रजाति को कभी-कभी प्रहरी प्रजाति या सेंटिनल स्पीसीज के रूप में भी जाना जाता है? तो प्रहरी प्रजाति के रूप में जाना जाता है इंडिकेटर प्रजातियों को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर एट की ओर चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से किस वर्ष हिंदी को राज्यसभा और लोकसभा में जोड़ा गया है या अपनाया गया है? तो हिंदी को राज्यसभा और लोकसभा में अपनाया गया है उन्नीस सौ चौवन के तहत, उन्नीस सौ चौवन में। और जो पता है राज्यसभा अनुच्छेद 80 में होता, इसका उल्लेख है, लोकसभा का अनुच्छेद इक्यासी में। और राज्यसभा को अपर हाउस कहते हैं और लोकसभा को लोअर हाउस। चलिए गाइस चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे Ganesh Vasudev Mavalankar, J V Mavalankar. Option number B इसका आंसर हो जाएगा जे वी मावलंकर, जो उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन तक लोकसभा के अध्यक्ष थे और इन्हें दादा साहेब मावलंकर भी कहा जाता है। Next question, question number ten, जल संरक्षण और प्रबंधन पर पहली भारतीय पहली संसदीय मंच किस वर्ष गठित की गई थी? तो जल संरक्षण और प्रबंधन के लिए पहली संसदीय मंच 2005 में गठित की गई थी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर इसका। और भारत में अभी तक टोटल संसद, संसदीय मंच है आठ। चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number eleven. Question number eleven ये कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या कितनी है? तो सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या है चौंतीस, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। और 2019 से पहले सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या 31 हुआ करती थी, जिसे 2019 के बाद बढ़ाकर 34 कर दिया गया। और जो इसमें होता है एक मुख्य न्यायाधीश होता है और 33 अन्य न्यायाधीश होते हैं। आते हैं गाइस गाइस क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। उच्चतम न्यायालय को निम्नलिखित में से किसके परिवर्तन के लिए रिट जारी करने का अधिकार है? तो उच्चतम न्यायालय को रिट जारी करने का अधिकार है मौलिक अधिकार के तहत आर्टिकल 32, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। और जो हाई कोर्ट जो हाई कोर्ट उच्च न्यायालय आर्टिकल 226 के तहत रिट जारी करती है। ये सब क्वेश्चन रिपीटेड आते रहे एग्जाम में और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे अच्छे से समझना और डाउट ना हो इसलिए ध्यान से आप इसे सुने। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के विधि अधिनियमों और कार्यकाली आदेशों की संवैधानिकता की जांच करने के लिए न्यायपालिका की शक्ति को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका थर्टीन का सी हो जाएगा, न्यायिक समीक्षा। आते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन।
क्वेश्चन नंबर 14 है, निम्नलिखित में से किस संशोधन ने बिहार को आदिवासी कल्याण मंत्री के दायित्व से मुक्त किया है? तो ये जो तीनों जो 1 से डी तक जो ऑप्शन है इसका आंसर इसमें से कोई भी नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा 2006 के चौरानवे संशोधन, संशोधन अधिनियम के द्वारा बिहार को आदिवासी कल्याण मंत्री के दायित्व से मुक्त किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, 2006 के चौरानवे संशोधन से हो जाएगा इसका आंसर, याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। अशोक के धम्म को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो अशोक के धम्म को दो नाम से जाना जाता है। ग्रीक शिलालेख में इसका उल्लेख उसेबिया नाम से है और जो इसका और एक नाम है इसका दाता नाम से भी इसे जाना जाता है अशोक के धम्म को। तो यूसेबिया और दाता इसका दोनों आंसर है, तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा इसका आंसर, उपयुक्त में से एक से अधिक। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी घटना वायसराय लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में नहीं हुई थी? यहाँ पूछ रहा है कि कौन सा घटना लॉर्ड वेवेल के काल कार्यकाल में नहीं हुआ था। तो मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया था, लॉर्ड वेवेल के टाइम में हुआ था ये। कांग्रेस द्वारा अंतिम सरकार की घोषणा भी वेवेल के टाइम में हुई थी और सीआर फार्मूला भी वेवेल के टाइम में आया था। तो इसमें बच जाता है ऑप्शन नंबर ए हमारा क्रिप्स मिशन का भारत आगमन। क्रिप्स मिशन का भारत आगमन 1942 में हुआ था और उस टाइम भारत के वायसराय थे लिनलिथगो। तो आंसर हो जाएगा इसका option number A, option number A हो जाएगा इसका आंसर, क्रिप्स मिशन का भारत आगमन, क्रिप्स मिशन का भारत आगमन। तो चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 17। दक्कन कृषक राहत अधिनियम किस वर्ष लाया गया था? तो दक्कन कृषक राहत अधिनियम लाया गया था 1879 में, जो महाराष्ट्र में किसानों के लिए लाया गया था ब्रिटिश, ब्रिटिश सरकार द्वारा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। किस विजय को मिथिला के स्वतंत्र कर्नाट राज की मृत्यु की घटी कहा जा सकता है? तो 18 नंबर का आंसर हो जाएगा आपका अहमद को तिरहुत का प्रवार, ऑप्शन नंबर डी आंसर है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। बिहार का असली विजेता कौन था? बिहार का असली विजेता मतलब बिहार पे जिसने अच्छ-, पूरे अच्छे से कब्जा किया था, जो अच्छे से शासन किया था बिहार पे, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका Bakhtiyar Khilji, option number C Bakhtiyar Khilji. Bakhtiyar Khilji ने ही विक्रमशिला और नालंदा विश्वविद्यालय को तोड़ा था, नष्ट किया था। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 20 की ओर।
स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसके द्वारा कहा गया था? तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार हो, मैं इसे लेकर रहूँगा, ये कहा गया था बाल गंगाधर तिलक द्वारा। Option number A Bal Gangadhar Tilak. Next question, question number twenty one, प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई थी? प्रधानमंत्री जनधन योजना 28 अगस्त 2014 को की गई थी। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 22 की ओर। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प मुद्रा ऋण के अंतर्गत वर्गीकृत उत्पाद नहीं है? तो 22 का आंसर हो जाएगा आपका डी, युवा। Next question, question number 23, भारतीय सामान्य बीमा निगम का गठन कब किया गया था? तो 23 का आंसर हो जाएगा 1972 के तहत किया गया था, 1972 में किया गया था इसका गठन, ऑप्शन नंबर डी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 24, राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा योजना में कितने का कवरेज मिलता है? तो इसमें मिलता है 5 लाख प्रति परिवार, ऑप्शन नंबर बी 5 लाख प्रति परिवार। ये योजना आई थी 2018 सितंबर में। Next question, question number 25, national stock exchange of India limited NSE कब चालू हो गया था? तो 25 में पूछा जा रहा है किस ईयर में इसकी स्थापना हो गई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा 1994, ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 26 जो साइंस से है, निम्नलिखित में कौन सा त्वरण का सही फॉर्मूला है? तो 26 एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पूछ रहा है, तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है D two into X by D T square, मतलब D T square into X by D T square, option number D answer हो जाएगा इसका, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है जो एक एम्पेयर का करंट बनाती है? तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है जो एक एम्पेयर का करंट बनाती है? तो आंसर हो जाएगा six point two two into ten to the power plus eighteen. Minus और प्लस दोनों ऑप्शन में रहता है तो स्टूडेंट हर बार कंफ्यूज कर जाते हैं, तो ये ध्यान रखना है कि प्लस एटीन वाला होगा। Six point two two into ten to the power eighteen, option number B हो जाएगा इसका आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा मानक प्रतिरोधक बनाने के लिए मिश्र धातुओं का उपयोग करने का कारण नहीं है? तो मानक प्रतिरोध बनाने के लिए मिश्र धातु का उपयोग क्यों नहीं किया जाता है? इसलिए नहीं किया जाता क्योंकि मिश्र धातुओं का तापमान गुणांक उच्च होता है, ज़्यादा होता है। ऑप्शन नंबर ए आंसर है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा निर्वात में संराचन नहीं कर सकता, संचालन नहीं कर सकता निर्वात में, यानी ट्रेवल नहीं कर सकता वैक्यूम में? तो इंफ्रारेड तरंगे ये साउंड वेव होती है जिसका तरंगदैर्ध्य या फ्रीक्वेंसी होता है 20 हर्ट्ज से कम, तो इन इंफ्रारेड वैक्यूम में या निर्वात में संचार नहीं कर सकती। Option number D. Next question की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर। निम्नलिखित में कौन सा प्रकाश के प्रकीर्णन का उदाहरण नहीं है? तो रिफ्लेक्शन का उदाहरण नहीं है। तो आकाश में नीला रंग भी प्रकीर्णन के कारण ही दिखता है, बादलों का सफ़ेद रंग भी प्रकीर्णन के कारण ही होता है, और खतरों के संकेत का लाल रंग, जो लाल रंग दूर से भी दिखाई दे देता है लोगों को, तो प्रति प्रकीर्णन के कारण ही होता है। तो इंद्रधनुष इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि इंद्रधनुष में रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों होता है, प्रतिकीर्णन और प्रकाश का परिवर्तन दोनों के कारण इंद्रधनुष होता है। इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर, इंद्रधनुष। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की ओर। औसत वेग का निम्न में से कौन सा सही सूत्र है? वेलोसिटी का फॉर्मूला पूछ रहा है, तो थर्टी वन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका answer, v equal to d x by d t. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी और थर्टी टू। सूर्य में प्रकाश, सूर्य को, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो सूर्य के प्रकाश को पहुंचने में धरती पर आठ मिनट उन्नीस सेकेंड लगता है। ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा आठ मिनट उन्नीस सेकेंड, इसका सही आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की ओर। ऑप्टिकल टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया था? तो ऑप्टिकल टेलीस्कोप का आविष्कारक था हैंस लिप्रेसे, लेकिन इसका सही इस्तेमाल, सही यूज फर्स्ट टाइम किया था गैलीलियो गैलीली ने। तो इसका आंसर हो जाएगा, आविष्कारक पूछ जा, पूछा जा रहा है तो आविष्कारक हो जाएगा Hans Lippershey, option number A. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर गाइस, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। पृथ्वी को सूर्य के प्रति सेकेंड कितनी ऊर्जा प्राप्त हो रही है? तो पृथ्वी को सूर्य से पूछा जा रहा है कि कितनी ऊर्जा प्राप्त हो रही है एक सेकेंड में। तो एक सेकेंड में पृथ्वी को four into ten to the power twenty six joule per second, four into ten to the power twenty six joule per second मिल रही है एनर्जी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। वायुमंडलीय दबाव को निरंतर दर्ज करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो निरंतर रीडिंग के लिए बैरोमीटर, बैरोमीटर से यूज, ये बॉलीमीटर है, बैरोमीटर से हम लोग वायु दाब को मेजर कर सकते हैं, बट उसकी लगातार रीडिंग के लिए, निरंतर दर्ज करने के लिए बैरोग्राफ का यूज होता है। और बॉली, बॉलीमीटर से उष्मा, बॉलीमीटर से हम लोग क्या मेजर करते हैं? तो उष्मा विकिरण को मापता है बॉलीमीटर। और बैरोमीटर से मैंने बताया दाब मापा जाता है, वायुमंडलीय दाब। और क्रोनोमीटर, क्रोनोमीटर से समुद्र में जहाज का देशांतर निर्धारित किया जाता है।
आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की ओर। World wide web W W W का आविष्कारक कौन है? तो W W world wide web का आविष्कारक Tim Berners Lee, option number A हो जाएगा इसका आंसर। और फ्रेंड्स इसको ध्यान से सुनिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पैटर्न जो दृष्टि के द्वारा लाया गया है जो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा हमारे BPSC के PRELIMS के लिए। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन है कंप्यूटर से। किस फाइल को बंद करने के लिए शॉर्टकट की का शॉर्टकट की यूज करते हैं? तो फाइल बंद करने के लिए हम लोग यूज करते हैं C T R L plus W. C T R L plus W से फाइल बंद होती है, ये शॉर्टकट की है। और C T R L plus Y से रीडू होता है, C T R L plus X cut के लिए होता है और C T R L plus Z से अंडू होता है। तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की ओर। निम्नलिखित में से किस सुपर कंप्यूटर ने विश्व शतरंज चैंपियन गैरी कास्पारोव को हराया था? इसका आंसर हो जाएगा आपका डीप ब्लू। ये बहुत फास्टेस्ट फास्टेस्ट कंप्यूटर है, बहुत फास्ट कंप्यूटर है वर्ल्ड का। ये कंप्यूटर बत्तीस कंप्यूटरों के बराबर काम करता है। Next question, question number thirty nine, निम्नलिखित में से किस गांव को भारत का पहला पूर्णतः कंप्यूटरीकृत गांव घोषित किया गया है? तो थर्टी नाइन का ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, वेलना नायडू, जो केरल में पड़ता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर्टी की ओर। आईसी चिप को किसने विकसित किया था? आईसी चिप को विकसित किया था जे एस किल्वी ने, option number B J S Kilby. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो केमिस्ट्री से है। निम्नलिखित में से कौन सा धातु प्रतिक्रियाशीलता का सही अनुक्रम है? तो 41 का आंसर हो जाएगा B, magnesium, zinc, iron, copper and silver. A U A G silver के लिए होता है ए जी। और जहाँ तक मैं बता दूँ इसका इसका रीज़न क्या है कि क्योंकि किस धातु की ऑक्सीकरण क्षमता जितनी बड़ी होती है जिस धातु की, इलेक्ट्रॉनों को खोने की क्षमता भी उतनी आसान हो जाती है उसकी, और इस प्रकार प्रतिक्रियाशीलता उतनी ही अधिक होती है। तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा answer, magnesium, zinc, iron, copper and silver. Question number forty two, forty two क्या कह रहा है? निम्नलिखित में कौन सी धातु संक्षारित नहीं होती यानी रस्ट या रिएक्ट नहीं करती है? तो कॉपर हो जाएगा इसका आंसर। कॉपर बहुत लिस्ट रिएक्टिव है, वो संक्षारित नहीं होती।
क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से किसने रासायनिक प्रतिक्रिया का सिद्धांत दिया था? तो 43 का आंसर हो जाएगा Max Trautz and William Lewis ने दिया था रासायनिक प्रतिक्रिया का सिद्धांत। ए और डी दोनों हो जाएगा ऑप्शन इसका, तो ये क्या हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर ई। आते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की तरफ। ये सब केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है। 44 है, तांबे के इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग शोधन के लिए, तांबे के शोधन के लिए के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रोलाइट उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अम्लीकृत कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन यूज होता है तांबे के रिफाइनिंग के लिए या शोधन के लिए। ऑप्शन नंबर बी आंसर है इसका। आते हैं next question, question number 45 की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा लोहा का अयस्क सर्वोत्तम होता है? कौन सा अयस्क जिसमें लोहा सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो मैग्नेटाइट पाया एक नंबर पे है, मैग्नेटाइट में सबसे ज़्यादा लोहा पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। मैग्नेटाइट में 72% लोहा पाया जाता है और सेकेंड नंबर पे आता है हेमेटाइट। हेमेटाइट में पाया जाता है 65 के लगभग लोहा पाया जाता है, 65%। 46 नंबर, जीवों के आपस में पर्यावरण के साथ उनके संबंधों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो जीवों के आपस में और पर्यावरण के साथ उनके संबंधों को पारिस्थितिकी कहा जाता है, इकोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, 47, सवाना बायोम सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है? तो सवाना घास के मैदान आपको पता है अफ्रीका में सबसे पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अफ्रीका। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा सेटासीन नहीं है? पूछा जा रहा है इसमें नहीं है सेटासीन। तो वेल, वेल सेटासीन है, डॉल्फिन भी सेटासीन है और पोरपोइज भी सेटासीन है। तो इसमें से बच गया option number C cuttle fish. Cuttle fish cetacean श्रेणी में नहीं आती है, तो आंसर हो जाएगा आपका सी कटल फिश। और सेटासीन जो होते हैं ये सेटासीन पानी में रहने वाले स्तनधारियों के समूह के, के प्राणी होते हैं। जो कटल फिश स्तनधारी नहीं है इसीलिए वो सेटासीन प्राणी में नहीं आती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की ओर। जलीय पारिस्थितिकी प्रणाली के सबसे महत्वपूर्ण सीमित कारक क्या हैं? तो जलीय, जलीय जीव रहने के लिए, जलीय जीव को सर्वाइव करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है उसके जीने के लिए? तो सूरज की रोशनी और ऑक्सीजन, दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जल में सर्वाइव करने के लिए, जल में जीने के लिए जीव जंतु को। तो सूरज की रोशनी और ऑक्सीजन दोनों। तो ए और सी इसका आंसर है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर ई आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक। आते हैं आज के सेट की लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 50 की ओर। वायुमंडल में ओजोन, ओजोन किसके, किसमें मापी जाती है वायुमंडल में?
तो वायुमंडल में ओजोन मापने के लिए यूज होता है डॉब्सन का। ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा गाइज इसका डॉब्सन। तो गाइज आज का क्वेश्चन 50 हम लोग डिस्कस करेंगे और बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन वीडियोस में 100 क्वेश्चन का डिस्कशन आएगा। अगर आपको अच्छा वीडियो लगा तो आप इसे कमेंट करें और लाइक करें। अगर कहीं भी गलती हो तो कमेंट करके मुझे बताएं। तो गाइस आज का वीडियो यहीं तक समाप्त करते हैं। Thank you और जय हिंद।